जय हिंद। एक और दिन, एक और IPO, एक और बरसात। अब IPO की बरसात हो रही है भाई साहब, ये नहीं समझ आ रहा इसमें फंड्स लगाऊं, इसमें एक लॉट, इसमें दो लॉट, लिस्टिंग गेन होंगे, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म। वैसे तो आजकल बीइंग वेरी प्रैक्टिकल बहुत ही कम लोग हैं जो लॉन्ग टर्म के लिए बिजनेस मॉडल समझते हैं और IPO को होल्ड करके रख के जाते हैं। लोगों को चाहिए एकदम से इंस्टेंट गेन्स, लिस्टिंग गेन हो और चलो भैया हो गया अपना निकल लो। जो लोग पेशेंस रख पाते हैं वही डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में वेल्थ वगैरह क्रिएट कर पाते हैं। अब आर आर काबेल का एक और IPO गया, अब एक और IPO आया Plaza Wires का, सेम सेगमेंट वगैरह सेम इंडस्ट्री वगैरह से बिलोंग करता है। देखेंगे क्या है, एक लिस्टिंग गेन नहीं है, कितने हैं वगैरह वगैरह। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. जल्दी से क्विकली Plaza Wires का IPO आया है, एनालिसिस कर लेते हैं। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल वैनल सब्सक्राइब कर लेना यार, वीडियो वीडियो वगैरह काफी सारी यहाँ पे मैं डालता रहता हूँ। चलो आज की वीडियो ना बहुत फनी रहने वाली है, मस्त मस्त एनालिसिस करने वाले हैं। आर आर काबेल का जो प्राइस बैंड था वहां पर भी मैंने यही बोला था कि यहाँ पे 25 टू 40% के आसपास लिस्टिंग गेन होंगे, 40 टाइम्स के आसपास ओवर सब्सक्रिप्शन होगा। And you won't believe 39.6 over subscription हुआ, 40 टाइम्स के आसपास ही ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ। 1035 के प्राइस बैंड पर यह 1400 पे ट्रेड होकर आया, ये अपने 40% के आसपास लिस्टिंग गेन कंप्लीट ऑलमोस्ट कर चुका। अब सेम सेगमेंट की बारी आई Plaza Wires, समझ लेते हैं क्या है जल्दी से क्विकली विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो एक काम करता हूं, पहले ना बिजनेस मॉडल की तरफ चलता हूं, आर आर काबेल से कितना अलग है, कितना क्या है, सब समझ लेते हैं। चलो शुरू करना मेरे साथ। इनकॉर्पोरेटेड इन 2006, 17 साल पुरानी कंपनी है। Plaza Wires engaged in the business of manufacturing and manufacture भी खुद ही करते हैं एंड सेलिंग वायर्स, और क्या क्या है, selling and marketing of LT aluminium cables, fast moving electrical goods, जो हमने उसमें भी देखा था, under it flagship Plaza Cables. Plaza Cables company का ब्रांड का नाम है Plaza Wires, तो कंपनी का नाम है, जिस ब्रांड के अंडर करते हैं वो प्लाजा केबल्स है। Home brand such as Action Wires and PCG वगैरह, ठीक है। वहां पर वो सिर्फ तार वगैरह बना रहे थे, प्लस वायर्स एज इन, और एफएमसीजी में भी थे, ये भी एफएमईजी वगैरह में भी है, ठीक है। और नीचे क्या लिखा हुआ है, Plaza Wires was originally incorporated as Navratna Wires, ठीक है, वायर्स केबल सेगमेंट्स वगैरह हो गया। House wires, single and multi core round flexible industrial cables वगैरह में भी है, power cables, dish TV antenna and coaxial cables, आजकल डिश टीवी एंटीना चलो ठीक है, टेलीफोन स्विच बोर्ड ये वो, मतलब बाकी जो इंडस्ट्री वगैरह है उससे भी रिलेटेड है इनका काम, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, पहले इंपॉर्टेंट डेट्स पर नजर मारेंगे।
IPO open date 29 सितंबर, मतलब जिस टाइम हम लोग ये वीडियो देख रहे हैं ऑलरेडी एक दिन हो चुका है, एक दो दिन, अब देखेंगे कितना हुआ अभी तक। IPO क्लोजिंग डेट 5 तारीख रहेगी, अलॉटमेंट आएगा 10 तारीख को या उससे पहले भी आ सकता है, क्योंकि जैसे जैसे दुनिया फास्ट बढ़ रही है, अब इन्होंने भी कह दिया हम T plus three, T plus two पर भी IPO लेकर आएंगे। इनिशिएशन ऑफ रिफंड आएगा 11 तारीख को, शेयर्स आएंगे 12 तारीख को और 13 अक्टूबर को लिस्ट होगा, और 13 से पहले भी हो सकता है, 13 से पहले भी हो सकता है। अब आ जाते हैं बेसिक डिटेल्स पे। चलिए जी, IPO हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, लिस्टिंग डेट देख ली 13/10/2023, 10 रुपए फेस वैल्यू है। मजा आ गया पढ़ के कि भैया पार वैल्यू पर ही लेकर आ रहे हैं। प्राइस बैंड 51 से 54 रुपए। हमेशा ध्यान रखना, कभी भी जब, अ, कंफ्यूजन रहे कि भैया क्या कट ऑफ प्राइस डालूं, ये ऊपर वाला ये रहता है कट ऑफ प्राइस 54 रुपीज, 270 शेयर्स, 277 शेयर्स का एक लॉट है। तो यहां पर ये मांग रहे हैं 71 करोड़, क्या 71 करोड़ एसएमई में क्यों नहीं आया? I am like इससे ज्यादा तो एसएमई वाले उठा रहे हैं, 40-50 करोड़ तो वो कह रहे हैं हमें दे दो। तो इनको तो पहली बात तो एसएमई में आना चाहिए था। चलो ठीक है, मेन बोर्ड की सारी रिक्वायरमेंट पूरी करी होंगी तो सेबी ने कहा ले जाओ भाई, जी लो अपनी जिंदगी। पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, मजा आ गया पढ़ के, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। ये जो पूरे के पूरे 71 करोड़ हैं वो जाएंगे कंपनी के खाते में और कंपनी उसको यूटिलाइज करेगी लोन्स वगैरह रीपे करने के लिए, जो कि हम पढ़ लेंगे। तो यहां पर एक स्टार मार्क कर देते हैं, बहुत ही बढ़िया बात है, 5 स्टार, मजा आ गया पढ़ के। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। रिटेल वालों को कितना दिया है वो भी पढ़ लेते हैं। रिटेल वालों को दिया है जी 10%, बस आपको 10% मिलेगा, लेना है लो, नहीं लेना मत लो, इन्होंने साफ कह दिया। नेक्स्ट एचएनआई को ऑफर किया 15%, क्यूआईबी वालों को ऑफर किया 47% और बाकी 28% के आसपास चला गया एंकर इन्वेस्टर वगैरह को। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। तो अब रिटेल वालों का कैटेगरी थोड़ा छोटा है, 10% है, तो डेफिनेटली रिटेल वाले घुसेंगे, ओवर सब्सक्रिप्शन थोड़ा सा ज्यादा बढ़ेगा रिटेल कैटेगरी में। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। पहले 100% था कंपनी का, उसके बाद हो जाएगा 69 राउंड ऑफ टू 70% के आसपास, जो कि फेवरेबल है। हमेशा हम लोग रखते हैं पहली 70 टू 75, दूसरा 60 टू 65, लास्ट टू लास्ट कि सब कुछ अच्छा है, फाइनेंशियल्स अच्छे हैं, अच्छा क्यूआईबी वगैरह मिल रहा है, तो लास्ट टू लास्ट रख लेते हैं 50। 50 से नीचे थोड़ा डामाडोल हो जाता है। चलिए जी, ये अभी तक देख लिया। अब आ जाते हैं फाइनेंशियल्स पे, one of the most important. आज के IPO analysis थोड़ा जल्दी कर रहा हूं। एसेट्स वगैरह की बात करूं तो ऑलमोस्ट 100 करोड़ के एसेट थे, ये हो गए 104 करोड़, 4% की ग्रोथ हुई, ये हो गए 112 करोड़। अब की बार दिख रहा है 5-6% के आसपास की ग्रोथ है। रेवेन्यू 145 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू है। देखकर लग रहा है कि अभी तक एसेट्स प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं है फुल कैपेसिटी में। रेवेन्यू के बाद यहां पर भी ग्रोथ दिखाई दे रही है, थोड़ी बहुत ग्रोथ है 15-20% के आसपास। फिर यहां पर ज्यादा ग्रोथ नहीं हुई, अब लोग अब इस टाइम पे तो हर बार वीडियो में ये भी नहीं बोल सकते कि भैया कोविड था, यहाँ तो कोविड भी नहीं था। 177 का 182, पूरे साल में 5 करोड़ की सेल्स बढ़ी बस। मतलब यार इतनी बड़ी कंपनी है तो चलते फिरते हो जाना चाहिए तुम्हारा। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 4 करोड़, यानी कि मार्जिन देखो यहां पर कितना है, 3% के आसपास। 177 की सेल्स करी, 6 करोड़ का प्रॉफिट, अगेन मोटा मोटा तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास का मार्जिन, 3.5 डाल देते चलो। अब यहां पर थोड़ा सा प्रॉफिट ही बढ़ा, सेल्स भी थोड़ी सी बढ़ी, कांस्टेंट मार्जिन 3%। सेम एग्जैक्ट चीज यही मैंने आर आर काबेल में भी बताई थी कि यहां पर इस इंडस्ट्री में ना सेल्स बढ़ सकती है, मार्जिन्स में प्रॉब्लम आएगी। आर आर में भी यही एग्जैक्टली चीज थी कि मार्जिन्स नहीं है इस इंडस्ट्री में, ये इंडस्ट्री का ड्रॉबैक है, कंपनी का ड्रॉबैक नहीं है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, बोरोइंग्स। 40 करोड़ के लोन थे, उसके बाद थोड़े से कम कर दिए 40 करोड़, उसके बाद 39, मतलब कितना, हार्डली 50 लाख का लोन पे कर दिया, यार चल तू ले जा अपने 50 लाख रुपए। ठीक है, अच्छी बात यह है कि हाँ डेफिनेटली डिक्रीजिंग ऑर्डर की तरफ है, अच्छी बात यह है अभी तक। फाइनेंशियल्स की बात करूं तो मैं मार्क्स दूंगा 5 आउट ऑफ 10। मार्क्स कहां कटे, बोरिंग्स अभी भी एसेट्स के कंपैरिजन में थोड़ी सी ज्यादा है। उससे भी इंपॉर्टेंट बात ये, ये देखिए रिजर्व्स ड्रॉप हुआ, वापस से ऊपर गया, बट बोरोइंग्स के कंपैरिजन में रिजर्व्स कम है, मतलब बोरोइंग्स ऑलमोस्ट नियरली 2 टाइम्स है। यहां पर मार्क्स कटे, सेल्स नहीं बढ़ी, मार्जिन ड्रॉप है, यहां पर मार्जिन कांस्टेंट है, not drop I should say. अब आ जाता है नेक्स्ट पार्ट कि भैया पैसा उठा रहे हो किसके लिए उठा रहे हो, देखते हैं जरा। Funding the capital expenditure, capex, मतलब और बड़ी कंपनी बनाएंगे, एसेट्स लेकर आएंगे, land building, setting up a new manufacturing, जैसा मैंने बोला new manufacturing unit for house wires, fire resistance cable, solar cables to expand the product portfolio. बढ़िया बात है, डेफिनेटली अच्छी बात है। फंडिंग वर्किंग कैपिटल, क्यों, यानी कि ये लोन की तरफ नहीं जाना चाह रहे, ये बोल रहे कि भैया हमें पैसा दे दो ताकि हम अपनी कंपनी को थोड़ा सा बड़ा करें, डेफिनेटली अच्छी बात है। अब आ जाते हैं Apply करना है या नहीं करना है, और अभी तक कितना हुआ। क्यूआईबी अभी नहीं आए, ये आखिरी में टूटेंगे <laughs> 3-4 बजे के आसपास, लास्ट लिस्टिंग डे पे 1-2 बजे। फिर उसके बाद एनआईबी, एनआईआई अभी तो हुआ 5, रिटेल वाले टूट पड़े, टूट पड़ो 27% के आसपास। चलिए जी, अब आ जाते हैं मेन क्रक्स पे। नंबर 1, छोटी कंपनी है तो definitely T to T segment में जा सकती है। टी टू टी सेगमेंट का मतलब क्या है कि यहां पर थोड़ा सा मतलब इंट्राडे अलाउड नहीं होगा, डिलीवरी लेनी पड़ेगी, स्टार्टिंग में ये क्रक्स रहेगा ही रहेगा। 54 का प्राइस बैंड है, पहले यहां लिख लेते हैं जी price band 54 पर share, over subscription, listing gain. I hope R R Kabel की तरह भी यहां पर डॉट टू डॉट एनालिसिस जाए। ओवर सब्सक्रिप्शन क्योंकि कंपनी ही छोटी सी है, 71 करोड़ तो मेरे से मांग ही रही है, तो डेफिनेटली यहां पर ओवर सब्सक्रिप्शन जाएगा 60 टाइम्स के आसपास, 60 टाइम्स, 50 टू 60 टाइम्स के आसपास ओवर सब्सक्रिप्शन जाएगा। क्यों?
नॉट बिकॉज की छोटी कंपनी है, बट ये सेक्टर एवरग्रीन है, हेवल्स के एवरग्रीन है। आर आर काबिल में भी मैंने यही दिखाया था, पॉलीकैब, के ई आई, हेवल्स, ये सेक्टर चलता ही रहेगा, जैसे जैसे घर बनते रहेंगे, अफोर्डेबल होम्स, ये वो चलता रहेगा। तार तो लगाओगे, ये जो लाइट जल रही है कैसे जल रही है, बिजली से ही तो चल रही है। अब आ जाते हैं लिस्टिंग गेन पे, क्योंकि टी टू टी सेगमेंट है तो डेफिनेटली थोड़ा सा हिट लेगा। क्यों? क्योंकि एंकर इन्वेस्टर का जो रहता है वो ब्लॉक पीरियड रहता है। नेक्स्ट 54 प्राइस पर शेयर के हिसाब से समवॉट अराउंड ये जाएगा 15 टू 25% लिस्टिंग गेन पे, ये जाएगा कहीं 15 से 25% के आसपास। मैं डेफिनेटली Apply करने वाला हूं मल्टीपल डीमैट अकाउंट से, in fact I should say multiple PAN account से मैं Apply करने वाला हूं। सेक्टर अच्छा है, छोटी कंपनी है, अभी इन्वेस्ट कर देंगे, आगे जाकर ये बड़ा बब्बर शेयर बनेगा। ये थे Plaza Wires IPO के डिटेल्ड एनालिसिस। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video, lots of love.